हेलो स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में teacher autonomy के बारे में पढ़ेंगे, जिसे हम हिंदी में शिक्षक की स्वायत्तता कहते हैं। ये आपके विषय नई तालीम कौशल आधारित अधिगम इस विषय का एक टॉपिक है जो कि यूनिट वन में रखा गया है बीएड के सेम थ्री में। This is a topic from your subject Nai Talim skill based learning and it is from the first unit of your subject in the third semester of your B.Ed and the name of the topic is teacher autonomy. इस वीडियो में हम शिक्षक की स्वायत्तता के बारे में समझेंगे, लेकिन उससे पहले इस टॉपिक के अंतर्गत जो वर्ड आ रहा है स्वायत्तता, Autonomy, पहले हम उसको थोड़ा सा समझेंगे, उसके बाद हम teacher autonomy या शिक्षक की स्वायत्तता में आएंगे। आपने अपने सिलेबस में देखा होगा यूनिट वन दो टॉपिक्स के अंतर्गत डिवाइडेड है। पहला है teacher autonomy और दूसरा है teacher accountability. Teacher autonomy के अंतर्गत हम इन टॉपिक्स को पढ़, पढ़ने वाले हैं। इन टॉपिक्स को वहाँ पे मेंशन किया गया है, जैसे meaning of autonomy, freedom versus autonomy, teacher autonomy, characteristics of teacher autonomy, domains of teacher autonomy, arguments for teacher autonomy, factors affecting teacher autonomy, ways to develop teacher autonomy, and lastly how does teacher autonomy help in enriching learning situations. इतने टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं teacher autonomy heading के अंतर्गत, लेकिन हम इस वीडियो के अंतर्गत डोमेन्स ऑफ teacher autonomy यहाँ तक इस वीडियो में पढ़ेंगे और आगे के जो टॉपिक्स हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। तो इस teacher autonomy topic के अंतर्गत इस वीडियो में हम जिन टॉपिक्स को डील करेंगे वे हैं मीनिंग ऑफ Autonomy यानी कि स्वायत्तता का अर्थ, फ्रीडम वर्सेस Autonomy यानी स्वतंत्रता वर्सेस या बनाम स्वायत्तता, फिर है शिक्षक स्वायत्तता या teacher autonomy, characteristics of teacher autonomy यानी शिक्षक स्वायत्तता के गुण या लक्षण, और डोमेन्स ऑफ teacher autonomy यानी कि शिक्षक स्वायत्तता के डोमेन्स। हम इन फोर फाइव टॉपिक्स को इस वीडियो के अंतर्गत डील करेंगे और रेस्ट ऑफ द टॉपिक्स हम नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे।
तो let's start. सबसे पहले हम समझ लें कि स्वायत्तता क्या चीज़ है, है ना। तो ये जो वर्ड है स्वायत्तता या Autonomy, ये लैटिन वर्ड ऑटोज से बना हुआ है और जिसका मतलब है सेल्फ या स्व, और दूसरा है नोमोस जिसका मतलब है रूल या नियम। तो हम अगर इस वर्ड को कंबाइन करें तो स्वनिर्मित नियम, आपके द्वारा बनाए गए नियम पर ही आप चलते हैं, उसको हम Autonomy कहते हैं। ये वर्ड ऑटोनॉमस वर्ड से निकला है और इसका मतलब है सेल्फ ऑर्गेनाइजिंग या खुद अपने द्वारा निर्माण किया गया या अपने द्वारा अपने नियमों पर चलना या अपने ही रूल्स रेगुलेशंस डेवलप करना, खुद निर्णय लेना, आपकी खुद की क्षमता होनी चाहिए निर्णय लेने की और आप स्वनिर्देशित रहते हैं, मतलब सेल्फ डायरेक्टेड रहते हैं। There is nobody to direct you और गाइड you और control you. You are the whole soul in charge of your decisions and you are self-regulated, self-directed, and you are responsible for all the decisions which you are taking. So autonomy is also being described as a capacity to take charge of or take responsibility for or control over your own learning. It involves ability and attitude that people possess and can develop to various degrees. स्वायत्तता को अपने स्वयं के सीखने पर नियंत्रण रखने या जिम्मेदारी लेने या नियंत्रित करने की क्षमता के रूप में वर्णित किया जाता है। इसमें क्षमता और दृष्टिकोण शामिल है जो लोगों के पास है और विभिन्न डिग्री तक विकसित हो सकता है। मतलब आपके पास पहले से ये क्षमता है, पर आप उस क्षमता को कितना विकसित करते हैं ये आप पर ही निर्भर करता है। इसके आधार पर हम दो टाइप की Autonomy कह सकते हैं। एक होता है लर्नर Autonomy, यानी कि शिक्षार्थी स्वायत्तता या अधिगमकर्ता की स्वायत्तता, और दूसरा है शिक्षक की स्वायत्तता या teacher autonomy. तो जैसे कि नाम से ही स्पष्ट है, लर्नर Autonomy में क्या होगा, स्टूडेंट खुद अपने डिसीजंस के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। वह अपने सीखने के विकल्पों से संबंधित जितने निर्णय लेना है उसके लिए वह स्वयं जिम्मेदार होगा। और दूसरा है teacher autonomy या शिक्षक स्वायत्तता। ये क्या होगा, शिक्षण के संदर्भ में जितने डिसीजंस लेने हैं, निर्णय लेने हैं, उसकी स्वतंत्रता एक शिक्षक को दी जा रही है। मतलब जब शिक्ष जब लर्निंग हो रहा है, अधिगम हो रहा है, तो उसके चॉइसेस, मुझे कैसे सीखना है, ये निर्णय जब एक स्टूडेंट लेता है तो वो लर्नर Autonomy कहलाएगा। और जब एक शिक्षक ये निर्धारित करता है या निर्णय लेता है कि मुझे अपने छात्रों को कैसे पढ़ाना है, उन्हें कैसा शिक्षण देना है, किस विधि प्रविधि का उपयोग करना है, तो वो कहलाएगा teacher autonomy. अब हम Autonomy को थोड़ा और सिंपल वर्ड्स में समझते हैं। तो Autonomy में तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट है। पहला डिज़ायर, इच्छा या मंशा, दूसरा फ्रीडम, आज़ादी, और तीसरा है क्षमता या एबिलिटी। तो ये तीन चीज़ मिल के आपकी स्वायत्तता निर्धारित करते हैं। मतलब आपकी इच्छा और स्वतंत्र रूप से कार्य करने की आपकी क्षमता, ये तीनों चीज़ें मिलकर आपकी स्वायत्तता को निर्धारित करते हैं। अगर आप में इच्छा है, आप में निर्णय शक्ति है, क्षमता है, तो आप स्वतंत्र रूप से कार्य कर सकते हैं। And this is known as autonomy. The desire to take your decisions independently with full freedom and you have the ability or capability to uh, do as per your uh, desires is known as autonomy. Now comes, what is the difference then between freedom and autonomy? Freedom, स्वतंत्रता और स्वायत्तता में क्या डिफरेंस है? दोनों में ही तो हम फ्रीडम यानी कि फ्री होके काम करने की तरीके को हम Autonomy और फ्री होके काम करने को ही हम फ्रीडम भी कह रहे हैं, तो दोनों में क्या डिफरेंस है? तो फ्रीडम is uncountable, यानी कि उसको आप गिन नहीं सकते, वो बेशुमार स्वतंत्रता जो है वो बेशुमार स्वतंत्र होने की अवस्था है, उसमें कोई कैद नहीं होता, कोई गुलाम नहीं होता है, है ना। लेकिन स्वायत्तता क्या है? स्वशासन है। आप इंडिपेंडेंटली सेल्फ गवर्निंग हो जाते हैं, आप स्वशासित हो जाते हैं, स्वतंत्र रूप से कार्य करने या कार्य करने की स्वतंत्रता आप में जब आ जाती है तो that is known as autonomy. जब Autonomy होती है तो आपको बहुत सारे सहायक विकल्प मिलते हैं काम करने के लिए, लेकिन जब फ्रीडम होता है तो आपको कुछ नियमों का पालन करते हुए उस स्वतंत्रता का आनंद लेना होता है। लेकिन Autonomy में कुछ नियम नहीं होते हैं, आप ही के द्वारा यह निर्णय शक्ति होती है आपकी कि आप कैसे कार्य करेंगे, ये आपकी क्षमता पर आधारित होता है। आपके पास आ, अपने सपोर्टिव एनवायरनमेंट, अपने सहायक पर्यावरण को डेवलप करने, विकसित करने की चॉइस आपको दी जाती है।
अब हम आते हैं शिक्षक स्वायत्तता या teacher autonomy. It is professional independence. यह पेशेवर स्वतंत्रता कहलाती है। The degree to which they can make autonomous decisions, teacher can make autonomous decisions about what they teach to students and how they teach it. मतलब एक छात्र, एक शिक्षक में यह निर्णय लेने की स्वतंत्रता दी जाती है कि वो अपने छात्र को क्या पढ़ाएगा और कैसे पढ़ाएगा। नेक्स्ट है teacher autonomy is defined by the capacity to take control over one's own teaching. अपने स्वयं के शिक्षण को नियंत्रित करने की क्षमता को शिक्षक स्वायत्तता कहा जाता है। Teacher autonomy means freedom of study, learn and teach. Teacher autonomy का मतलब है कि कैसे पढ़ना है, अध्ययन करना है, कैसे सीख, सीखना है और कैसे सिखाना है। इन सब चीज़ की जो स्वतंत्रता है उसे हम शिक्षक स्वायत्तता या teacher autonomy कहते हैं। There should not be too much interference in the work of teacher by higher authorities so that teacher may perform his duty without any fear. यहाँ पे इसका मतलब है कि जितनी ज़्यादा फ्रीडम हम टीचर्स को देंगे, शिक्षक को देंगे, जितनी ज़्यादा हायर अथॉरिटीज़ का इंटरफेरेंस कम होगा, मैनेजमेंट का, अधिकारियों का इंटरफेरेंस कम होगा, उतना अच्छा शिक्षक कार्य कर पाएगा। वह अपने कार्य की खुद रिस्पॉन्सिबिलिटी या जिम्मेदारी लेते हुए बहुत अच्छा शिक्षण कार्य कर सकता है। Teacher autonomy is also known as academic freedom. शिक्षक स्वायत्तता को अकादमिक स्वतंत्रता भी कहते हैं। अब हम आते हैं डेफिनेशंस। कुछ साइकोलॉजिस्ट या एजुकेशनिस्ट ने teacher autonomy को डिफाइन किया है। जैसे लिटिल ने 1995 में कहा है कि teacher autonomy as a teacher's capacity to engage in self directed teaching. स्वनिर्देशित शिक्षण में संलग्न होने के शिक्षक की क्षमता रखते हैं। लिटिल ने 1995 में परिभाषित करते हुए, शिक्षक स्वायत्तता को परिभाषित करते हुए कहा था कि स्वनिर्देशित शिक्षण में संलग्न होने की शिक्षक की क्षमता को हम शिक्षक स्वायत्तता कहते हैं। मतलब वो खुद सेल्फ डायरेक्टेड शिक्षण कर सके। हुआंग ने 2005 में कहा है teachers willingness, capacity and freedom to take control of their own teaching and learning are known as teacher autonomy.
शिक्षक की इच्छा, क्षमता और अपने स्वयं के शिक्षण और सीखने को नियंत्रित करने की स्वतंत्रता को शिक्षक स्वायत्तता के रूप में जाना जाता है। मैकग्राथ ने 2000 में कहा था, he illustrates the characteristics of teacher autonomy from two dimensions as self-directed action or development and as freedom from control by others. McGrath ने क्या कहा? दो आयामों से शिक्षक स्वायत्तता की विशेषताओं को दर्शाते हैं, स्वनिर्देशित कार्रवाई या विकास के रूप में और दूसरे, दूसरों द्वारा नियंत्रण से स्वतंत्रता के रूप में, मतलब self direction and less control by others. अब characteristics ऑफ teacher autonomy, क्या-क्या विशेषताएँ होती हैं, अ, शिक्षक स्वायत्तता की? The ability to self assess for the sake of his और हर लर्नर्स, अपने शिक्षार्थियों के लिए आत्म मूल्यांकन करने की क्षमता, मतलब टीचर खुद असेस कर ले कि मेरे बच्चों को या मेरे स्टूडेंट्स को किस टाइप की टीचिंग की ज़रूरत है, वो किस टाइप के लर्नर्स हैं। The capacity to develop certain skills for oneself as a teacher, शिक्षक के रूप में स्वयं के लिए कुछ कौशल विकसित करने की क्षमता। हर शिक्षक अलग होता है, हर में कुछ कौशल होते हैं, कुछ नहीं होते हैं, या उनके छात्रों को किन कौशलों की ज़रूरत है एज शिक्षक, तो वो शिक्षक अपनों में, अपने में वो कौशल विकसित करें। The tendency to criticise oneself, स्वयं की आलोचना करने की प्रवृत्ति। सेल्फ डेवलपमेंट, स्वयं का विकास। सेल्फ ऑब्जर्वेशन, आत्म अवलोकन। Self awareness of his own teaching, अपने स्वयं के शिक्षण के बारे में जागरूकता। कंटिन्यूअस रिफ्लेक्शन, निरंतर प्रतिबिंबता। सस्टेनेबल डेवलपमेंट, सतत विकास। सेल्फ कंट्रोल, आत्मसंयम। Taking responsibility for his learners, अपने शिक्षार्थियों के लिए जिम्मेदारी लेना। Being open to change through cooperation with others, दूसरों के साथ सहयोग के माध्यम से बदलने के लिए खुला होना। Questioning oneself in particular position, विशेष स्थिति में अपने आप से सवाल करना। Improving oneself so as to keep up with changing condition of the century, खुद को बेहतर बनाना ताकि के, की, ताकि बदलती हुई स्थिति के साथ उनका सामंजस्य बना रहे। An attempt to compensate for what he lacks as a teacher, एक शिक्षक के रूप में अपने पा-, उनके पास जो कमी है, स्वयं की जो कमी है, उसकी भरपाई करने का प्रयास करने योग्य होना चाहिए। मतलब एक टीचर को अपनी क्वालिटीज़ के बारे में, अपनी वीकनेस के बारे में, अपने स्किल्स के बारे में खुद ही एनालाइज करके उसको डेवलप करते रहना चाहिए। और जितनी भी डिमांड है लर्नर्स की, स्टूडेंट्स की, सिचुएशन की, प्रेजेंट सिनेरियो की, उन सब के अकॉर्डिंग उसे अपडेटेड रहना चाहिए। अब डोमेन्स ऑफ teacher autonomy, क्या ऐसे पक्ष हैं, डोमेन्स हैं शिक्षक स्वायत्तता के? पहला है, जैसे कि हम अभी तक देख रहे हैं, स्वनिर्देशित होना चाहिए, उसमें क्षमता होनी चाहिए स्वनिर्देशित होने की, और दूसरों को, दूसरे की जो फ्रीडम है या स्वतंत्रता को नियंत्रण करने की क्षमता भी उसमें होनी चाहिए कि कितना किसी को फ्रीडम दिया जा सकता है, इस पर भी उसकी एक मंशा होनी चाहिए। साथ ही जो व्यावसायिक नियंत्रण है उसके साथ उसको कैसे सामंजस्य बिठाना है ये भी उसको आना चाहिए। तो ये कौन से डोमेन्स हैं जो teacher autonomy को अफेक्ट करते हैं? जितने भी प्रोफेशनल एक्शंस होते हैं वो सेल्फ डायरेक्टेड होने चाहिए, उसको अपने डिसीजंस लेने की कैपेसिटी होनी चाहिए और उसको सिचुएशन को कंट्रोल अपने अकॉर्डिंग करने की भी क्वालिटी होनी चाहिए। तो what is teacher autonomy? Teacher autonomy is control, अपने स्वयं के शिक्षण को नियंत्रित करने की क्षमता, control of self teaching material और सेल्फ टीचिंग कंटेंट और the teaching methods, teaching strategies, इन पर जो कंट्रोल एक टीचर रखता है अपने छात्रों के अनुसार, अपने लर्नर्स के अनुसार, और खुद डिसीजंस लेता है कि मुझे कैसा पढ़ाना है, किन मेथड्स को यूज़ करना है, जो कि इंडिविजुअल डिफरेंस पर भी डिपेंड करता है कि आपके स्टूडेंट्स को क्या चाहिए, उसके अकॉर्डिंग जब टीचर को ये स्वतंत्रता दी जाती है, इंडिपेंडेंस दी जाती है निर्णय लेने की कि वो कैसा टीचिंग मेथड अडॉप्ट करे अपने स्टूडेंट्स के अकॉर्डिंग, उसे कहते हैं teacher autonomy. That's all, thank you.